देखिए कहानी पोस्टर में आज हम लोग पढ़ेंगे दो चीटिया क्या पढ़ेंगे दो चीटिया यहाँ देखिए एक किसका फोटो है एक लाल चीटी है और एक काली चीटी है तो आईए हम लोग इनके बारे में पढ़ते हैं लाल आओर काली चीटी दोस्ट थी थंड का मौसम आने वाला था दोनों ने खाना जमा करने का सोचा लाल चीटी नदिक के किनारे से और काली चीटी खेट से खाना लाई दोनों ने खूब सारा खाना जमा कर लिया अब दोनों आराम से थंड के मौसम में मिलकर खाना खाएंगी तो अब बताएए चीटी या क्या कान कर रही थी किस मौसम के लिए थंड के मौसम के लिए क्या भी टोर रही थी भोजन भोजन जो है इकठा कर रही थी अब ये बताएए कि लाल चीटी ने ये जो लाल चीटी है इसने कहां से भोजने कत्र किया था कहां से नदी किनारे से बहुत अच्छे और काली चीटी ने कहां से इकठा किया था खेत से इकठा किया था कहां से और दोनों ने खाना रखा कहा होगा जिस भिल में वो रहती हैं, वहाँ पे खाना, उन्होंने क्या कीया था? रख लिया था, और क्यों रखा था? जब ठंड लगेगा तो उसको ठिटूर ठिटूर के खाना लेने के लिए जाना नहीं पड़ेगा इसलिए उन्होंने पहले से ही खाना को क्या कर लिया जमा कर लिया अच्छी बताएं ये आदमी लोग भी खाना जमा करते हैं क्या नहीं बना कर रख देते हैं और खाने लाना पड़ता है क्या क्या लिया आते हैं और प्याच बेदा और उड़ाई ये तो सब्जी बराने की बात हो गई खाली सब्जी खाते हैं क्या आप लोग अच्छा तो चावल कहां से आता है खेत से तो खेत में उड़ा रहता है उसमें थोड़ा थोड़ा निकाल के लिया आते होंगे तो इकठा करते हैं नहीं करते हैं करते हैं इधर पीछे से बोलिए चावल और गेव इकठा करते हैं नहीं करते हैं करते हैं तो हम लोग भी अपने खाने के लिए पहले से इकठा करके रख लेते हैं हाना खाली सद्जी खरीद के लाते हैं हां हां बताए हां टटर पे मसीन लगके आता उसी से क्या निकलता है चावल निकलता है देखिए अनन्या लिए ताली बजा दिजिए भाई सब लोग अनन्या खी लिए बहुत अच्छे ठीक है तो इसी तरह से ये चीटियां भी क्या कि अपने लिए भोजन इकठा कर लिए अच्छा दोनों चीटियां क्या थी एक दूसरे की दोस्त थी है ना तो हम सभी को भी एक दूसरे का दोस्त बनना चाहिए नहीं बनना चाहिए बनना चाहिए इनका दोस्त आरो है देखिए ठीक है तो अच्छा और देखिए जो खाना इकठा हुआ था हाँ इनकी दोनों दोस्त है चलिए ठीक है ठीक है अच्छा चलिए एक बात और एक बात और बताईए कि जो सुनिये ध्यान से जो खाना इकठा हुआ था वो काली चीटिया केले खाती कि लाल चीटिया केले खाती दोनों मिलकर खाती क्यों दोनों मिलकर खाती भाई क्था करी हैं और दोनों दोस्त भी है इसलिए दोनों एक साथ मिल करके खाना खाएंगी तो चलिए लाल और काली चीटी के लिए दोनों के लिए बजा दीजिए ताली